तो उत्तर भारत में ठंड इस बार लोगों की हड्डियों में सुराख करने पर आमादा है। अब इसे आसान भाषा में समझिए कि जो ठंड है अब लोगों की जान ले रही है। अब ऐसा नहीं है कि व्यवस्थाएं नहीं है, दरअसल व्यवस्था लोगों तक पहुंच नहीं रही है। पूरी रिपोर्ट देखिए। रिकॉर्ड्स को तोड़ने के मूड में नजर आ रही है। जी हां, उत्तर भारत में ठंड इस बार अपने पुराने सारे रिकॉर्ड्स को तोड़ने के मूड में नजर आ रही है। जी हां, ना आप सड़कों पर निकल सकते हैं और ना घर में सिमट कर रह सकते हैं। हड्डियों को गला देने वाली ठंड लोगों की जान ले रही है। अब बदकिस्मती कहिए कि कई मरीज अस्पतालों तक पहुंच भी नहीं पा रहे। एक तरफ ठंड का प्रकोप है, दूसरी तरफ माथे पर मौत सवार है और जो बच बचाकर अस्पतालों तक पहुंच जा रहे हैं उनकी जान हमारा सिस्टम लेने पर आमादा है। मरीज इस उम्मीद में अस्पताल पहुंचते हैं कि राहत मिलेगी, जानलेवा ठंड के आगे संजीवनी मिलेगी, पर हमारा सिस्टम। कई अस्पतालों की स्थिति यह है कि मरीजों को सर्दी से बचाने के लिए जो इंतजाम किए गए हैं वो नाकाफी हैं। कहने को वार्डों में छोटे ब्लोअर्स लगाए गए हैं, लेकिन ब्लोअरों की गर्म हवा मरीजों तक पहुंचती ही नहीं है। गैर जिम्मेदार अपने कमरों में इनके साथ टांग पर टांग चढ़ाकर बैठे आपको मिल जाएंगे। पहली तस्वीर इटावा से है, जहां महिला अस्पताल में ठंड से निपटने के लिए अस्पताल प्रबंधन ने कोई इंतजाम ही नहीं किया है। मरीज प्रसूता ठंड में ठिठुरने को मजबूर हैं और तो और महिला अस्पताल में जच्चा बच्चा वार्ड में खिड़कियों के शीशे तक टूटे हैं। ऐसे में जैसे तैसे कंबल और चादर के सहारे ठंड से जंग लड़ी जा रही है। और दूसरी तरफ चौंकाने वाली तस्वीर तो तब सामने आई जब महिला अस्पताल में मेडिकल स्टाफ के रूम में गर्मी का भरपूर इंतजाम मिला। यहां तक कि घरेलू स्प्रिंग हीटर से भी मेडिकल स्टाफ ठंड मिटाते आपको मिल जाएंगे। पूरे मामले में जब हमारी टीम सीएमएस डॉक्टर कजली गुप्ता के पास पहुंची, उन्होंने स्टाफ को फटकार कर अव्यवस्थाओं को चुस्त दुरुस्त करवाया। अब ऐसा नहीं है कि यह सिर्फ एक अस्पताल की कहानी है। कन्नौज के जिला अस्पतालों में खुलेआम सुरक्षा नियमों की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं, जहां मरीजों को तो ठंड से बचाने के कोई खास इंतजाम नहीं है, लेकिन अस्पताल का स्टाफ मुफ्त की बिजली से हीटर जलाकर खुद को ठंड से बचा रहा है। अब आपको बता दें कि स्प्रिंग वाले हीटर जलाने पर सुरक्षा कारणों से पाबंदी लगी हुई है, लेकिन ये जो गैर जिम्मेदार स्टाफ है ये खुलेआम दुर्घटना को आमंत्रण देने पर आमादा है।
नहीं, ऐसा है कि हमने इनको पहले भी नोटिस दी हुई है और ये सूचित हैं, संज्ञानित हैं पहले से कि कोई भी हीटर नहीं जलाएगा, उसमें आग लगने का खतरा रहता है। और उनके एवज में ब्लोअर्स सबको प्रोवाइड की जा रही हैं और ब्लैंकेट्स वगैरह भी दी जा रही हैं। लिहाजा अगर कोई इस तरीके से करता हुआ पकड़ा जाएगा या इसका संज्ञान में आएगा मेरे, तो फिर इनके विरुद्ध विधिक कार्रवाई की जाएगी।
अब कुल मिलाकर समझिए कि कई अस्पतालों में आपको यही स्थिति मिल जाएगी। सरकार अपनी तरफ से व्यवस्थाएं करती हैं, पर बीच में बैठे ये जो गैर जिम्मेदार किस्म के लोग हैं, व्यवस्थाओं में किसी दीमक की तरह सुराख करते चले जाते हैं। Raftaar Media के लिए uttarpradesh ब्यूरो की खास रिपोर्ट।